Hello guys, स्वागत है आपका हमारे चैनल सफलता वन एक्सप्रेस में, जहां आपको एजुकेशन से रिलेटेड कई सारी जानकारी मिलती है। तो आज हम आपके लिए Class 10th ज्योग्राफी जो बिहार बोर्ड से रिलेटेड है, चैप्टर टू कृषि चैप्टर से आपको आज Objective हम कुछ बताएंगे जो हंड्रेड परसेंट है कि आपको एग्ज़ाम में टकराएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला, निम्नलिखित में खरीफ फसल कौन है? ए गेहूं, बी सरसों, सी चावल, डी मटर। आंसर इसका होगा सी चावल। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रबी फसल है? ए धान, बी गेहूं, सी केला, डी चाय। इसका आंसर बी होगा गेहूं। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है? A Kerala, B Karnataka, C Madhya Pradesh, D Uttar Pradesh. इसका आंसर होगा सी मध्य प्रदेश। चौथा क्वेश्चन है, जूट के उत्पादक उत्पादन में कौन राज्य आगे है? A Bihar, B Assam, C Orissa, D Bengal. ये जो प लिखा हुआ है वो गलती से मिस्टेक हो चुका है। इसका आंसर होगा डी बंगाल। पांचवा क्वेश्चन है, गेहूं के उत्पादन में कौन राज्य आगे है? A Madhya Pradesh, B Uttar Pradesh, C Bihar, D Maharashtra. इसका आंसर होगा बी उत्तर प्रदेश। छठा क्वेश्चन है, चावल के उत्पादन में कौन राज्य प्रथम है? A Bihar, B Madhya Pradesh, C Uttar Pradesh, D Paschim Bengal. इसका आंसर होगा डी पश्चिम बंगाल। सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में शीतकालीन फसल कौन है? ए चावल, बी प्याज, सी गेहूं, डी मडुआ। इसका आंसर होगा सी गेहूं। अगर आप लोग पहली बार हमारे चैनल में आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए आगे की, इनमें कौन राज्य चाय का प्रमुख उत्पादक है? A Jharkhand, B Maharashtra, C Assam, D Paschim Bengal. इसका आंसर होगा सी असम। नवा क्वेश्चन है, कहवा का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? A Assam, B Karnataka, C Kerala, D Tamil Nadu. इसका आंसर होगा बी कर्नाटक। दसवां क्वेश्चन है, महाराष्ट्र किस फसल की खेती के लिए प्रसिद्ध है? ए धान, बी कपास, सी कहवा, डी जूट। इसका आंसर होगा बी कपास।
ग्यारहवां क्वेश्चन है, उत्तर भारत का कौन सा राज्य गन्ना उत्पादन के लिए सर्वाधिक प्रसिद्ध है? A Uttar Pradesh, B Punjab, C Paschim Bengal, D Haryana. इसका आंसर ए होगा उत्तर प्रदेश। बारहवां क्वेश्चन, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? A Bihar, B Maharashtra, C Gujarat, D Karnataka. इसका आंसर होगा सी गुजरात। तेरहवां क्वेश्चन है, दक्षिण भारत में सर्वाधिक गन्ना उत्पन्न करने वाला राज्य कौन है? A Karnataka, B Maharashtra, C Tamil Nadu, D Andhra Pradesh. इसका आंसर होगा बी महाराष्ट्र। चौदह का चौदहवां क्वेश्चन है, भारत की कितनी आबादी कृषि कार्यों से जुड़ी है? A one by three, B two by three, C one by four, D one by five. इसका आंसर होगा बी टू बाय थ्री। पंद्रहवां क्वेश्चन है, इनमें कौन कृषि को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है? ए नमी, बी तापमान, सी जनसंख्या, डी मृदा। इसका आंसर होगा सी जनसंख्या। सोलहवां क्वेश्चन है, पौधों के अंकुरण के लिए कम से कम कितना तापमान होना चाहिए, होना होना आवश्यक है? ए तीन डिग्री सेल्सियस, बी पंद्रह डिग्री सेल्सियस, सी अट्ठारह डिग्री सेल्सियस, डी छः डिग्री सेल्सियस। इसका आंसर होगा छः डिग्री सेल्सियस यानी डी। सत्रहवां क्वेश्चन, रबर की खेती भारत के किस किस्म राज्य में भारत के किस्म राज्य में किस राज्य में की जाती है? के A Kerala, B Gujarat, C Chhattisgarh, D Andhra Pradesh. इसका आंसर होगा ए केरल। अठारहवां क्वेश्चन, पूर्वोत्तर राज्यों में स्थानांतरित कृषि को किस नाम से जाना जाता है? ए दहिया, बी जूम, सी दीपा, डी खील। इसका आंसर होगा बी जूम झूम। उन्नीसवां क्वेश्चन है, झारखंड में स्थानांतरित कृषि को क्या कहा जाता है? ए पामुलू, बी पोरू, सी कोरुआ, डी कुमारी। इसका आंसर होगा सी कोरुआ। बीसवां क्वेश्चन है, भारत में शुद्ध बोई गई भूमि कितना हेक्टेयर है? ए पाँच करोड़, बी चौदह लाख, सी चौदह करोड़, डी पच्चीस करोड़। इसका आंसर सी होगा चौदह करोड़। इक्कीसवां क्वेश्चन है, पंजाब की कितनी प्रतिशत भूमि का कृषित भूमि है? ए तैंतीस प्रतिशत, बी चौरासी प्रतिशत, सी अड़तालीस प्रतिशत, डी चौदह प्रतिशत। इसका आंसर होगा बी चौरासी प्रतिशत। बाईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन खरीफ की फसल नहीं है? ए धान, बी गेहूं, सी मूंगफली, डी कपास। इसका आंसर होगा बी गेहूं।
तेईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन रबी की फसल नहीं है? ए गेहूं, बी चना, सी मकई, डी सरसों। इसका आंसर होगा सी मकई। चौबीसवां क्वेश्चन है, इनमें कौन धान की एक फसल नहीं है? ए अमन, बी सुमन, डी औस, डी सी औस, डी बोरो। इसका आंसर होगा बी सुमन। पच्चीसवां क्वेश्चन है, धान की खेती के अंतर्गत सर्वाधिक भूमि किस राज्य में है? A Punjab, B Paschim Bengal, C Bihar, D Kerala. इसका आंसर होगा डी केरल। छब्बीसवां क्वेश्चन है, धान का प्रति हेक्टेयर उत्पादन सबसे अधिक किस राज्य में है? A Punjab, B Bihar, C Uttar Pradesh, D Paschim Bengal. इसका आंसर होगा ए पंजाब। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, ज्वार की सबसे अधिक खेती किस राज्य में की जाती है? A Orissa, B Gujarat, C Rajasthan, D Maharashtra. Answer इसका होगा डी महाराष्ट्र। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, बाजरा उत्पादन म में कौन सा राज्य प्रथम है? B A Bihar, B Gujarat, C Orissa, D Chhattisgarh. इसका आंसर होगा बी गुजरात। उनतीसवां क्वेश्चन, इनमें कौन निर्वहन कृषि की उपज नहीं है? ए धान, बी गेहूं, सी गन्ना, डी ज्वार बाजरा। इसका आंसर होगा सी गन्ना। तीसवां क्वेश्चन है, स्थानांतरित कृषि के अंतर्गत निम्न में से किस फसल का उत्पादन नहीं किया जाता है? ए कपास, बी मक्का, सी जौ, डी के, केला। इसका आंसर होगा ए कपास। इकतीसवां क्वेश्चन, तिलहन उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? पहला, ए पहला, बी दूसरा, सी पांचवा, डी आठवां। इसका आंसर होगा ए पहला। मूंगफली का सबसे बत्तीसवां क्वेश्चन, मूंगफली का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? A Bihar, B Chhattisgarh, C Rajasthan, D Gujarat. इसका आंसर होगा डी गुजरात। तैंतीसवां क्वेश्चन, भारत का नारियल प्रदेश किसे कहा जाता है? A Kerala, B Karnataka, C Orissa, D Assam. इसका आंसर होगा ए केरल। चौंतीसवां क्वेश्चन, ग्रीष्मकालीन पर्याप्त वर्षा किस फसल की खेती के लिए उपयुक्त है? ए चना, बी धान, सी गेहूं, डी कपास। इसका आंसर होगा बी धान। पैंतीसवां क्वेश्चन, पंजाब की किस फसल का सर्वप्रमुख उत्पादक है? ए बाजरा, बी धान, सी चाय, डी गेहूं। इसका आंसर होगा डी गेहूं।
छत्तीसवां क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश और बिहार में रागी को किस नाम से जाना जाता है? ए महुआ, बी मधुआ, सी मडुआ, डी मछुआ। इसका आंसर होगा सी मडुआ। सैंतीसवां क्वेश्चन, इनमें से कौन दलहन की फसल नहीं है? ए चना, बी अरहर, सी बाजरा, डी मसूर। इसका आंसर होगा सी बाजरा। अड़तीसवां क्वेश्चन, चाय किस प्रकार की कृषि फसल है? ए रोपण, बी निर्वाहन, सी दुग्ध, डी रबी। इसका आंसर होगा ए रोपण। उनचालीसवां क्वेश्चन, अरेबिका और रोबस्टा किस फसल के प्रकार हैं? ए गन्ना, बी तंबाकू, सी कहवा, डी गेहूं। इसका आंसर होगा सी कहवा। चालीसवां क्वेश्चन, असम में चाय के कितने बगान हैं? ए तीन सौ, बी साढ़े तीन सौ, डी साढ़े सात सौ, सी साढ़े सात सौ, डी सात सौ। इसका आंसर होगा सी साढ़े सात सौ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एवं कमेंट करिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिएगा ताकि हमारे इस वीडियो के माध्यम से बिहार बोर्ड से रिलेटेड सारे Objective सोशल साइंस के मिल सके, तो उनको भी फ़ायदा हो और आप ही की तरह उनको भी मार्क मिले। तो सब शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा के नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो थैंक यू, धन्यवाद।